हेलो फ्रेंड्स, आज हम क्वेश्चन देखेंगे। क्वेश्चन देखिए क्या है, find the resultant for the given force system, also find the direction and position. Question में हमको डायग्राम गिवन है। यहाँ पे देखिए फर्स्ट क्वाड्रेंट में 50 न्यूटन का force दिया है और उसको एंगल दिया है 30 डिग्री। सेकंड क्वाड्रेंट में 80 न्यूटन का force दिया है, एंगल दिया है 15 डिग्री। यहाँ पे with respect to Y angle दिया है, ओके। यहाँ पे लेफ्ट साइड में 100 न्यूटन का force दिया है, उसके बाद 60 न्यूटन का force दिया है, यहाँ पे angle with respect to Y दिया है, ओके। अब इस डायग्राम को हम रिजॉल्व करेंगे। देखिए डायग्राम को मैंने रिजॉल्व कैसे किया है, जो इंक्लाइन force रहते हैं उसको हमने हमने रिजॉल्व किया है। 50 न्यूटन 30 डिग्री है विथ रिस्पेक्ट टू एक्स, तो horizontal 50 cos 30, vertical 50 sine 30। इसको मैंने इंक्लाइन force को मैंने रिजॉल्व किया। उसके बाद में सेकंड क्वाड्रेंट में देखिए 80 न्यूटन का force है, उसको मैं रिजॉल्व करूंगा 80 कॉस 75, 80 साइन 75। अब ये 75 क्यों आया, यहाँ पे देखिए एंगल 15 डिग्री दिया है, लेकिन मुझे एंगल 90 माइनस 15 कितना होता है 75। मुझे angle with respect to X चाहिए था, इसके लिए मैंने ये 75 निकाला। क्वेश्चन में देखिए 15 डिग्री गिवन है, लेकिन मुझे with respect to Y angle चाहिए क्या, नहीं, हमको with respect to X angle चाहिए। तो 90 माइनस 15 डिग्री तो 75, इसकी वजह से मैंने यहाँ पे 75 लिखा है, ओके। 100 न्यूटन का force हम रिजॉल्व करेंगे क्या, नहीं करेंगे, क्योंकि वो इंक्लाइन force नहीं है, इसकी वजह से। देखिए यहाँ पे फोर्थ क्वाड्रेंट में 60 न्यूटन का force है, angle with respect to Y दिया है 45 डिग्री, लेकिन मुझे angle with respect to X चाहिए, 45 डिग्री एंगल आएगा। क्यों, क्योंकि 90 माइनस 45 तो ये एंगल 45 आया, इसकी वजह से। तो 60 कॉस 45, 60 साइन 45, ओके। उसके बाद में नेक्स्ट स्टेप क्या आता है, समेशन एफ एक्स फाइंड करेंगे। समेशन एफ एक्स मतलब क्या होता है, हॉरिजॉन्टल फोर्सेस की एडिशन करना। तो हॉरिजॉन्टल force यहाँ पे कितने हैं, 50 cos 30, 80 cos 75, 100 newton, 60 cos 45, मतलब 1 2 3 4 यहाँ पे, ठीक है। यहाँ पे देखिए माइनस हंड्रेड में लिखा है, क्यों, क्योंकि माइनस हंड्रेड लेफ्ट साइड में जा रहा है, लेफ्ट साइड में एक्स कैसे रहता है, माइनस रहता है। उसके बाद में माइनस एटी कॉस 75 लिखा है, क्यों, क्योंकि देखिए यहाँ पे लेफ्ट साइड में जा रहा है आरो, तो लेफ्ट साइड में क्या होता है, एक्स निगेटिव होता है, तो माइनस एटी कॉस 75। फिर बाद में देखिए मैंने क्या लिखा है, प्लस फिफ्टी कॉस थर्टी, क्यों, क्योंकि देखिए राइट साइड में एक्स पॉजिटिव होता है, फिफ्टी कॉस थर्टी। उसके बाद में सिक्सटी कॉस फोर्टी फाइव, ये भी प्लस आएगा, तो इसके मैंने प्लस सिक्सटी कॉस फोर्टी फाइव लिखा है। इसका हम कैल्शियम में सॉल्व करेंगे तो समेशन एफ एक्स हमको मिल जाएगा minus thirty four point nine seven eight newton. ये न्यूटन लिखना भूलना नहीं है, ओके। उसके बाद में समेशन एफ वाई हम फाइंड करेंगे। समेशन एफ वाई मतलब क्या होता है, वर्टिकल फोर्सेस की एडिशन करना। तो यहाँ पे वर्टिकल force कितने हैं, 1 2 और 3, 80 साइन 75, 50 साइन 30। ये कैसा आएगा, प्लस आएगा, क्योंकि ये अपवर्ड जा रहे हैं और एक डाउनवर्ड है 60 साइन 45, इसके वजह से मैंने माइनस लिखा है, माइनस सिक्सटी साइन 45, ओके। तो ये हम कैल्सी में सॉल्व करेंगे तो मुझे हमको आंसर मिल जाएगा 59.847 न्यूटन, ओके।
उसके बाद में resultant R equal to formula क्या है, square root of summation F X square plus summation F Y square. Okay, summation F X क्या था, 34.978, उसका स्क्वायर करेंगे प्लस समेशन एफ वाई कितना था, 59.847, उसका स्क्वायर करेंगे। ये हम कैलसी में सॉल्व करेंगे तो हमको आंसर मिल जाएगा resultant 69.319 newton. Newton sign लिखना भूलना नहीं है एग्जाम में, ठीक है। उसके बाद हम क्या फाइंड करते हैं, डायरेक्शन फाइंड करते हैं। डायरेक्शन का फॉर्मूला क्या होता है, theta equal to tan inverse modulus of summation F Y upon summation F X. Summation F Y कितना था मेरा 59.847 न्यूटन और समेशन एफ एक्स कितना था 34.978 न्यूटन। तो हम ये यहाँ पे पुट करेंगे 59.847 डिवाइड बाय 34.978, ये हम कैलसी में सॉल्व करेंगे तो हमें आंसर मिल जाएगा theta equal to 59.696 degree. Okay, degree लिखना भूलना नहीं है एग्जाम में। उसके बाद हम क्या फाइंड करते हैं, पोजीशन। पोजीशन कैसे फाइंड करते हैं, यहाँ पे देखिए समेशन एफ एक्स हमारा निगेटिव है और समेशन एफ वाई हमारा पॉजिटिव है। समेशन एफ एक्स अगर निगेटिव है और समेशन एफ वाई अगर पॉजिटिव है तो सेकंड क्वाड्रेंट आता है। यहाँ पे देखिए second quadrant summation F X negative, summation F Y positive, तो resultant lies in second quadrant, summation F X negative, summation F Y positive. यहाँ पे हम दिखाएंगे resultant force 69.318 newton और यहाँ पे theta equal to 59.696 degree. Okay, हमको क्वेश्चन में क्या फाइंड करने के लिए बोला था, direction, position and resultant. Okay, यहाँ पे देखिए find the resultant for the given force system, also find the direction and position. ये हमने आज फाइंड किया। Okay, thank you.